महाराष्ट्र में पिछले महीने भर से चल रहे लोकतंत्र के ड्रामे में विजेता कौन होगा, इसकी अटकलें लगभग उतने ही दिनों से चल रही है जब से चुनाव परिणाम आए हैं। लेकिन पिछले शनिवार अलसुबह से जो कुछ हुआ उसमें इस बात को लेकर भी चर्चा होने लगी है कि इस खेल में मैन ऑफ the match कौन रहा। इस बात पर भी बहस होनी चाहिए क्योंकि सबसे पहले हमें यही देखना है कि शह और मात के इस खेल में कौन जीता और कौन हारा। लेकिन कुछ अन्य बातों पर बहस करने की ज़रूरत है कि महीने भर के इस प्रहसन में किसने क्या क्या खोया है। महाराष्ट्र के घटनाक्रम में सबसे ज़्यादा राज्यपाल के पद की गरिमा गिरी है। ऐसा नहीं है कि यह किसी राज्यपाल द्वारा किया गया पहला कृत्य है, लेकिन जिस रूप में भगत सिंह कोश्यारी ने इस पद की गरिमा को नष्ट किया है वह असाधारण है। कई राज्यपाल मिलकर शायद इस पद का इतना नुकसान नहीं कर सकते। राज्यपाल कोश्यारी ने सबसे बड़े दल के रूप में बीजेपी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, जो विधि सम्मत था। पहले प्रयास में जब बीजेपी सरकार बनाने से रह गई तब उन्होंने shiv sena को जरूरी कागजात के साथ अगले दिन शाम आठ बजे तक सरकार बनाने के लिए बहुमत का दावा पेश करने को कहा। shiv sena सरकार बनाने का कवायद कर ही रही थी कि आठ बजे की समय सीमा से काफ़ी पहले राज्यपाल ने महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर दी। यह कदम अप्रत्याशित और अनैतिक था। इस रूप में हमने महाराष्ट्र में राज्यपाल के पद की गरिमा का क्षरण होते देखा। महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन हटाकर बीजेपी के नेतृत्व वाली सरकार बनाने का यह घटनाक्रम उस वक्त हुआ जब एक दिन पहले ही shiv sena, एनसीपी और कांग्रेस के नेताओं के बीच उद्धव thakre को सीएम बनाने को लेकर सहमति बन गई थी। स्वयं sharad panwar ने बारह बाईस नवंबर शुक्रवार को इस बात की जानकारी दे दी थी। तेईस नवंबर यानी शनिवार के दिन ये तीनों पार्टियां मिलकर कामकाज के मुद्दों पर चर्चा करने वाली थीं, लेकिन राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने भोर भोर में devendra Fadnavis और ajit panwar को मुंबई में राजभवन में शपथ ग्रहण करवा दिया। रात के साढ़े बारह बजे फडणवीस का राज्यपाल को सूचित करना और कांग्रेस, shiv sena, एनसीपी के दावा पेश करने से पहले ही फडणवीस को दोबारा से मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाना राज्यपाल के पद की गरिमा को मिटियामेट करने वाला था। इससे पहले आधी रात को ही एक काम किया गया। महाराष्ट्र में लागू राष्ट्रपति शासन को प्रधानमंत्री के विशेषाधिकार का इस्तेमाल करते हुए बिना कैबिनेट की अनुमति से हटाया गया। सरकार गठन के नाटक में राज्यपाल के बाद प्रधानमंत्री के पद की सबसे ज़्यादा छिछला लेदर हुई है। प्रधानमंत्री मोदी ने हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव के बाद पार्टी कार्यालय में आयोजित विजय सभा में इसे अभूतपूर्व जीत की संज्ञा दी थी, लेकिन shiv sena ने आधे समय के लिए मुख्यमंत्री का पद की मांग रखकर इस अभूतपूर्व जीत का स्वाद खट्टा कर दिया था।
राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने जब shiv sena को सरकार बनाने का न्योता दिया और आठ बजे शाम तक का समय दिया, फिर उसी दिन दोपहर में महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर दी। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसी दिन प्रधानमंत्री मोदी को ब्राज़ील के दौरे पर जाना था। यह सब कुछ मोदी के दबाव में हुआ। इसके बाद जब शनिवार की सुबह फडणवीस को मुख्यमंत्री और ajit panwar को उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई तो अगले ही पल प्रधानमंत्री मोदी ने दोनों को बधाई दे दी। इसका सीधा मतलब है कि वह इस पूरे खेल में न सिर्फ हिस्सेदार थे बल्कि इसकी व्यूह रचना कर रहे थे। लिहाजा फडणवीस के इस्तीफे के बाद जो हालात दिख रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा घाटे में प्रधानमंत्री और उस पद की गरिमा ही दिख रही है। अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट पर। एक सिरे से देखें तो सुप्रीम कोर्ट के निर्देश ने ही अंततः फडणवीस और ajit panwar को इस्तीफा देने पर बाध्य किया, लेकिन हालात को इस हद तक पहुंचाने से पहले ही कोर्ट इसे संभाल सकता था। सुप्रीम कोर्ट की विश्वसनीयता को भी इस प्रकरण में चोट पहुंची है। जब shiv sena, एन सी पी और कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट में सरकार बनाने के खिलाफ अपील दायर की तो रविवार को की गई विशेष सुनवाई में ही राज्यपाल को फ्लोर टेस्ट का आदेश देना चाहिए था, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने कुछ जरूरी कागजात मांगे। अगले दिन जब कागजात कोर्ट को सौंपे गए तो कम से कम उस दिन भी फ्लोर टेस्ट का आदेश दिया जा सकता था, लेकिन कोर्ट ने फैसला अगले दिन के लिए रिजर्व कर दिया। जब लोकतंत्र, इसकी प्रक्रियाएं और परंपराएं दांव पर लगी हों, विधायकों की खरीद फरोख्त एक वास्तविक खतरा बनकर मंडरा रहा हो, हाल ही के दिनों में इसके लिए इसके जरिए राज्य सरकारों को गिराने की अनगिनत घटनाएं देखने को मिली हैं, फिर भी कोर्ट द्वारा फ्लोर टेस्ट की प्रक्रिया को दो बार टरकाना समय से परे है। आम लोगों में यह भाव पैदा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट अनायास ही भाजपा को वह गैरजरूरी समय मुहैया करवा रही है जिसमें भाजपा विधायकों का खरीद फरोख्त कर सकती है। कर्नाटक के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने चौबीस घंटे के अंदर येदियुरप्पा को सदन में बहुमत साबित करने का आदेश दिया था। लगभग डेढ़ साल पहले के खुद के फैसले के बाद इसी तरह के फैसले में विलंब को समझना बहुत मुश्किल है। अब आते हैं लोकतंत्र की प्रक्रिया पर। महाराष्ट्र के इस राजनीतिक ड्रामे से लोकतांत्रिक प्रक्रिया की साख को भी नुकसान हुआ है। चुनाव से पहले बी जे पी और shiv sena मिलकर चुनाव लड़ी थी, जबकि कांग्रेस और एन सी पी एक साथ मिलकर चुनाव मैदान में थे। चुनाव के बाद एकाएक shiv sena की तरफ से मुख्यमंत्री पद की मांग उठी। बाद में shiv sena की जीत को साथ देने के लिए कांग्रेस और एन सी पी के बीच खिचड़ी पकने लगी। आखिर जब दो गठबंधन एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे तो एकाएक ऐसा कैसे हो सकता है जिसके खिलाफ आप चुनाव लड़कर आए हैं उसी के साथ गठबंधन कर सरकार बना ले, लेकिन कांग्रेस, shiv sena और एन सी पी ने मिलकर एक अवसरवादी गठबंधन किया, जिससे स्थापित लोकतांत्रिक प्रक्रिया को नुकसान हुआ है। वैचारिक राजनीति को भी लोग शक की निगाह से देखने लगे हैं, अर्थात चुनाव पूर्व गठबंधन का धर्म और लोकतांत्रिक गरिमा के प्रति आस्था घटी है। यह सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं हुआ है। हाल के दिनों में बी जे पी इस खेल को सबसे ज़्यादा खेल रही है। इसे सबसे पहले बिहार में खेला गया, फिर गोवा में, दो तीन हफ्ता पहले हरियाणा में खेला गया और चार दिन पहले महाराष्ट्र में खेला गया। अब आते हैं बी जे पी पर। वर्ष दो हज़ार चौदह से पहले बी जे पी खुद को पार्टी विथ डिफरेंस के रूप में पेश करती थी, लेकिन मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद पार्टी का अदृश्य स्लोगन बन गया है, हर हाल में सत्ता। आम गैर बी जे पी समर्थकों में यह संदेश गया है कि बी जे पी सत्ता में बने रहने के लिए किसी भी स्तर तक जा सकती है। बी जे पी ने सत्ता पर काबिज होने के लिए देश के उस भाग में भी जोड़ तोड़ का वैसा ही समीकरण बनाया है जहां उसकी उपस्थिति नहीं के बराबर है। बी जे पी के हर हाल में सत्ता पर काबिज होना उसके अपने ही नारे चल, चरित्र और चेहरा से पूरी तरह दूर कर दिया है। हालांकि बी जे पी ने के नेता इस बात को नहीं मानते, लेकिन पार्टी के कैडरों में सत्ता की भूख को लेकर ऊहापोह की स्थिति बनती जा रही है, जबकि हालिया बने समर्थकों में सत्ता पर कब्जा करने को मास्टर स्ट्रोक की संज्ञा दी जा रही है। और अंत में चाणक्य का। महाराष्ट्र में बी जे पी नीत फडणवीस सरकार के पतन के बाद सबसे ज़्यादा जिस व्यक्ति का नाम मलिन हुआ है वह है चाणक्य। चाणक्य एक ऐतिहासिक और सारभरित चरित्र है जो अपनी विद्वता, दार्शनिकता, न्यायप्रियता के साथ साथ बेहतरीन सुझाव देने के लिए जाना जाता है। उनमें विलक्षण प्रतिभा को पहचानने का गुण था। चाणक्य को न्याय के लिए अपनी जाति और हित से ऊपर उठकर काम करने के लिए जाना जाता है। यही कारण है कि अपने अपमान का बदला लेने के लिए उन्होंने नंदवंश के राजा धनानंद को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए चंद्रगुप्त को तैयार किया। बाद में मौर्य साम्राज्य के गठन के बाद चाणक्य पहले चंद्रगुप्त का और बाद में उनके पुत्र बिंदुसार के सलाहकार भी बने। इतना ही नहीं, उन्होंने अर्थशास्त्र जैसा क्लासिक ग्रंथ भी लिख दिया। दुखद यह है कि इस पूरे प्रकरण में कई ऐसे नाम आए जिन्होंने चाणक्य की संज्ञा दी गई, जो न सिर्फ निहायत मूर्ख हैं बल्कि अनैतिक और ताउम्र अन्यायप्रियता के हामी रहे हैं। यह रिपोर्ट न्यूज लॉन्ड्री के लिए जितेंद्र कुमार ने लिखी है।